Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम बात करेंगे GPAT 2022 EXAM के बारे में। तो GPAT 2022 के EXAM DATES वगैरह क्या रहेंगे, फिर एग्ज़ाम की फ़ीस वगैरह क्या है, फिर और TIME LIMIT क्या रहेगी, PAPER STYLE क्या रहेगा, तो और उसकी डिटेल में हम बात करते हैं आज के लेक्चर में। तो GPAT 2022 के जो रजिस्ट्रेशन है वो स्टार्ट हो चुके हैं कि एनटीए ने जो है वो ऑफिशियल डेट्स जो है वो अनाउंस की है GPAT 2022 एग्जामिनेशन के। तो यहाँ पे आप देखो तो रजिस्ट्रेशन कब से स्टार्ट हो रही है, तो सिक्सटीन फरवरी से लेकर सेवनटीन मार्च तक जो है एग्ज़ाम की रजिस्ट्रेशन जो है वो आप कर सकते हैं। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन रहेगा जीपेट की वेबसाइट पर से। फिर लास्ट डेट जो रहेगी फ़ीस सबमिशन की वो रहेगी एटीन्थ मार्च रहेगी कि जो आप 11:50 पीएम तक वो कर सकते हैं। फिर और जब फॉर्म में कोई मिस्टेक्स वगैरह होती है तो उसको करेक्शन आप कब करो, तो वो डेट्स दी है और 19 मार्च से लेकर ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ मार्च। और, और डेट्स की हम बात करें एग्जाम की तो अभी तक अनाउंस नहीं की है एनटीए ने। उन्होंने वहाँ पे लिखा है कि they will be announce soon on official website. तो इस तरह से पूरी एक ऑफिशियल प्रेस रिलीज है एनटीए द्वारा कि सबसे पहले राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी की जो एनटीए एग्ज़ाम कंडक्ट करती है, तो उसमें PUBLIC NOTICE है सिक्सटीन फरवरी का, आप यहाँ पे आप देख सकते हैं। और उसमें लिखा है कि inviting the online application for GPAT examination, कि जिसका फुल फॉर्म है ग्रेजुएट फार्मेसी एप्टीट्यूड टेस्ट। तो और यहाँ पे पूरी डिटेल लिखी हुई है, तो आप देखो तो सबसे पहले कि जैसे मैंने अभी आपको बताया सिक्सटीन फरवरी से लेकर सेवनटीन मार्च तक जो है वो रजिस्ट्रेशन चलेंगे, मतलब कि प्रॉपर वन मंथ का जो है वो टाइम पीरियड जो है वो स्टूडेंट्स को खास कर दिया जाता है और रजिस्ट्रेशन करने के लिए ऑनलाइन। फिर फीस सबमिशन की लास्ट डेट दी गई है एटीन मार्च दी गई है। फिर कई बार फॉर्म में और कुछ ना कुछ मिस्टेक्स होती है तो करेक्शन भी करना ज़रूरी होता है। तो करेक्शन के लिए यहाँ पे और टोटल तीन दिन दिए हैं, नाइनटीन से लेकर ट्वेंटी वन। तो ये तीन दिन के और नाइनटीन मार्च और ट्वेंटी और ट्वेंटी वन, ये तीन दिन आप जो है वो प्रॉपर एप्लीकेशन फॉर्म के अंदर करेक्शन कर सकते हैं वेबसाइट के थ्रू। फिर एडमिट कार्ड कब डाउनलोड हो गए और एग्जामिनेशन डेट कब है, वो ऐसा लिखा है कि वो लोग एनटीए की जो ऑफिशियल वेबसाइट है जीपेट की, कि यहाँ पे वो लोग जो है वो अपलोड करेंगे। एग्ज़ाम का ड्यूरेशन रहेगा 180 मिनट्स, मतलब कि थ्री घंटे की एग्ज़ाम रहेगी और 9 से 12 जो है उसका टाइम रहेगा और लैंग्वेज रहेगी इंग्लिश के अंदर। तो और ख़ासकर आपको ये वाली जो वेबसाइट है उसी वेबसाइट को जो है वो विजिट करके एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करना है। और कोई भी क्वेरी हो तो आप ये वाले जो नंबर्स दिए हैं कि हेल्पलाइन नंबर्स और उनके वेबसाइट जो दी है वहाँ पे स्टूडेंट्स कांटेक्ट कर सकता है या फिर उनको ये वाली ईमेल आईडी पे ईमेल भी कर सकता है कुछ भी क्वेरीज के लिए। तो ये वाले नंबर जहाँ पे मैं फिर से ऐसा हो तो आपके लिए हाईलाइट कर देता हूँ, तो यही नंबर पे आपको जो है वो कांटेक्ट करना है NTA GPAT को। तो यहाँ पे भी ये नंबर डिस्प्ले किया हुआ है, तो ख़ास ये ध्यान रखें ऑफिशियल वेबसाइट से ही आपको GPAT का फॉर्म फिलअप करना है। अब बात करें फ़ीस कितनी है, तो जनरल और अनरिजर्व कैंडिडेट्स जो मेल है उनके लिए दो हज़ार रुपये, फीमेल के लिए वन थाउजेंड, ओबीसी और N C L, S C S T, general E W S category, P W D उनके लिए मेल के लिए वन थाउजेंड और फीमेल के लिए भी वन थाउजेंड है और थर्ड जेंडर के लिए वन थाउजेंड फ़ी जो है वो एनटीए द्वारा और नक्की की गई है कि जो आप ऑनलाइन मोड से जो है वो उसकी फ़ी पेमेंट कर सकते हैं, जैसे कि through S B I, H D F C, Paytm, credit card, debit card, net banking, U P I method, तो बहुत सारे मल्टीपल पेमेंट्स ऑप्शंस भी दिए गए हैं। तो एज लिमिट क्या रहेगी GPAT 2022 EXAM के लिए? तो कोई एज रिस्ट्रिक्शन नहीं होती GPAT EXAM के लिए, एज वेल एज आप और नंबर ऑफ ट्रायल्स भी दे सकते हैं, बट और सिटीजनशिप आपके पास इंडियन सिटीजनशिप होनी चाहिए GPAT EXAM को देने के लिए। फिर कॉमन फॉर्मेट की हम बात करें तो 125 एमसीक्यू होते हैं GPAT EXAM के अंदर। हर क्वेश्चन का चार मार्क्स मतलब कि 500 मार्क्स की ये एग्जाम होगी, 180 मिनट्स की TIME LIMIT और नेगेटिव मार्किंग रहता है minus one for each wrong question. तो ये होगा GPAT EXAM का पूरा फॉर्मेट। तो इस तरह से आपको प्रॉपर प्रिपरेशन जो है वो करनी होती है। तो प्रिपरेशन के लिए हमने आपके लिए एक TEST SERIES बनाई है PHARMAROCKS के ऊपर कि जो आप सिर्फ और सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ में एक्सेस कर सकते हैं। तो ये TEST SERIES को ज्वाइन करने के लिए हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं nine zero one six three one two zero two zero number पे, या फिर हमारा ऐप डाउनलोड करें PHARMAROCKS, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। Good luck and all the best.